Hello guys, welcome back to my Home Flip channel. तो आज मैं आपके साथ arbi ke Patto ke Pakoron की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। इस रेसिपी को बनाने के लिए जितना टाइम लगता है, खाने में भी उतनी ज़्यादा टेस्टी है। तो हम बनाना शुरू करते हैं। जहाँ पे लिया मैंने haldi powder, साबुत धनिया और नमक, और जहाँ पे भुना हुआ लिया है जीरा मैंने, और जहाँ पे गरम मसाला, अदरक का थोड़ा सा पेस्ट लिया है, हरी मिर्च ली हुई है मैंने, और जहाँ पे थोड़ी सी ली हुई है मैंने हींग। आप इसमें कुछ ऐड और भी कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं। कुछ इसमें से स्पिक, स्किप आप, जैसे मैंने धनिए का साबुत धनिया लिया है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं चाहें तो। और ये देखो ले लिया है मैंने पत्ते, ये मैंने मेरे घर के arbi ke patte हैं, फ्रेश हैं और इनका साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। और जहाँ पे लिया है मैंने एक कटोरी besan. तो अब हम इसको बनाना करते हैं स्टार्ट। आप भी ज़रूर इस मेरी पूरी वीडियो को देखिए। और अब हम हींग में थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी से घोल लेंगे। अब जे लिया ले लिया है मैंने besan, और अब मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच डाली है हल्दी। ये जो मैंने कुटी हुई अदरक, सॉरी lahsun रखा था वो डाल दिया है। ये आधी चम्मच डाल दिया मैंने नमक। ये डाल दिया है भुना हुआ जीरा, और ये थोड़ा सा गरम मसाला डाला है मैंने, और ये साबुत धनिया डाला है। इसको आप स्किप भी कर सकते हैं, कई पसंद करते हैं कई नहीं करते हैं। और ये जो, जो मैंने हींग को घोला था वो मैंने घोल इसमें डाल दिया है हींग का, इसका अच्छा टेस्ट आता है। ये डाली है मैंने हरी मिर्च, मैंने लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है, आप चाहें तो इसको डाल भी सकते हैं। अब हम इस besan का घोल तैयार करने के लिए अब थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स करेंगे।
ये देखो कितना अच्छा बैटर बन के रेडी हो गया है हमारा। तो ये ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं जी कितना थिक है, ऐसा होना चाहिए जी। अगर ज़्यादा पतला होगा तो पत्तों से बाहर आएगा जी। अब जी शेल्फ पे को अच्छी तरह से साफ़ करके मैंने उस पर पत्ते को अच्छी तरह से बिछा लिया है। अब जो मैंने घोल तैयार करके रखा था उसको हम अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे इस पत्ते के ऊपर, ताकि इस तरह से करेंगे इसका कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए। ये देखो एक साइड मैंने पूरी तरह लगा दिया है, बिल्कुल अच्छे से लगाया है मैंने। अब इस पे रख दिया है दूसरा पत्ता। मैं इसको बनाने के लिए सिर्फ तीन ही पत्ते किए हैं मैंने यूज़। आप इसको करें तो ज़्यादा भी लगा सकते हैं, पांच लगा सकते हैं, छः पत्ते लगा सकते हैं, उतनी ही ये बड़ी बनेगी। अब हम इसको कर लेते हैं फोल्ड। तो देखो मैंने दोनों तरफ से इसको फोल्ड कर लिया है। अब इस पे भी हम थोड़ा सा besan का पेस्ट लगा देते हैं, ताकि जब हम इसको काटें तो बीच में इसकी लेयर अच्छी आए besan की। देखो मैंने अच्छे से लगा दिया है। अब इसको एक बार फोल्ड करूँगी और फिर से करेंगे फोल्ड। बिल्कुल इसको सॉफ्ट हाथों से करना है फोल्ड, नहीं तो ये आपकी जो arbi ke patte हैं ये टूट जाएंगे। अब मैं एक धागा ले लूँगी।
और धागा भी बिल्कुल हल्के हाथों से इसको लपेटना है, ताकि धागा अगर हम ज़ोर से लगाएँगे ना, ज़ोर से लपेटेंगे तो इसके बीच में से धागा निकल जाएगा और आपकी जो ये है पकौड़ों, पत्ते हैं ये बीच में से कट जाएँगे। अब जो देखो मैंने सभी जो arbi ke patte हैं उनको पेस्ट लगा के तैयार कर लिया है। देखो कितने अच्छे लग रहे हैं जी। अब ये मैंने लिया है कुकर, उसमें डाल दिया है मैंने एक गिलास पानी का और बीच में मैंने एक रख दिया है ढक्कन। इसमें पका के हम इनको दो या तीन मिनट के लिए स्टीम देंगे, सिर्फ एक सीटी आने तक। इसके ऊपर रख दें, आप कुछ और भी लगा सकते हैं इसमें स्टीम के लिए। मेरे पास ढक्कन था, मैंने यही लगा दिया, यही यूज़ किया है मैंने। अब देखो ये मैंने रख दिया है इसको बीच में। अब ऊपर से मैंने लगा दूंगी ढक्कन। एक सीटी आने के बाद हम इसको करेंगे चेक। एक सीटी आ गई है, तो आप देख सकते हैं ये हो गई हैं, कितने अच्छे से पक गई हैं। बस एक सीटी की ज़रूरत है, एक सीटी से आप ज़्यादा देंगे तो ये आपका सारा सामान बिखर जाएगा। अब हम इसको बर्तन में निकाल लेते हैं और ठंडा होने देंगे। अब ठंडा होने के बाद इसको मैंने काट दिया। देखो कितने अच्छे पीसेस इसके कट हुए हैं और देखो बीच में लेयर कितनी अच्छी आई है, besan की जो लेयर है वो कितनी अच्छी आई है। अब कढ़ाई में रख दिया है मैंने सरसों का तेल और तेल को हम अच्छा गर्म होने देंगे। अगर हम इनको पकौड़ों को थोड़ा सा तेल कच्चा ही रहने देते हो तो उसमें से स्मेल आती है कच्चे तेल की। इसको हमने अच्छे से गर्म कर लिया है तेल को, फिर आंच कर देंगे कम और पकौड़ों को डाल देंगे बीच। देखो अच्छे ही कितने लग रहे हैं जी। अब एक चम्मच की सहायता से इसको हम बदल देंगे। आप देख सकते हैं जो जे इसका नीचे का पार्ट है, देखो कितना ब्राउन हो गया है जी। देखने में ही इसका क्रंची लग रहे हैं जी, खाने में भी उतने ही टेस्टी हैं। ये देखो कितने करारे बने हैं जी पकौड़े अरबी के।
आप इसको चाय के साथ या टमाटो केचप के साथ इसको खा सकते हैं। बहुत ही अच्छे लगते हैं ये। अब हम इसको टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा oil है वो भी निकल जाएगा। देखो, आप देख सकते हैं besan कितनी अच्छी तरह से पक चुका है। अब जो बाकी बचा था वो भी मैंने डाल दिए हैं इसमें। टाइम तो इनको लगता है, लेकिन उतना ही जे अच्छे, उतने ही अच्छे बनते हैं ये। तो आपको जे मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe ज़रूर करना। Thank you.